Hello friends, good morning, welcome to my YouTube channel Bhartiya Asha vlog में। तो कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए सुबह का समय है और मैं क्या कर रही हूँ सुबह सुबह। ये देखिए छोटा सा पौधा कितने कमाल का है और इसमें बहुत सारी जो है करेलियाँ लगी हुई हैं। जो करेले होते हैं उनके जो है बच्चे होते हैं छोटे छोटे, वो कितने सारे इसमें लगे हुए थे। और हम लोगों ने ये पौधा यहाँ पे लगाया हुआ नहीं था, लेकिन वो अपने आप से हुआ था। तो उसमें बहुत सारे करेले लगे हुए थे। और ये देखिए मैं अपने बैंगन जो बैंगन के पौधे लगाए हुए थे और ये देखिए इसमें बैंगन कितने सारे लगे हुए हैं। मैं सोच रही हूँ कि मैं इनको तोड़ लूँ बनाने के लिए, लेकिन आज मैं नहीं तोड़ूंगी इनको, क्योंकि अभी सब्जी घर पे रखी हुई है तो मैं वहीं जाके बना लूँगी और इनको नहीं तोड़ूंगी। तो ये देखिए कितने सारे पौधे यहाँ पे लगे हैं, इनको बड़े मुश्किल से बचते हैं ये यहाँ पे। तो फ्रेंड्स हरे भरे पौधे, हरी भरी चीज़ें सुबह देखने में बहुत अच्छी लगती हैं और आँखों के लिए बहुत ज़्यादा आरामदायक होती हैं। तो ये देखिए यहाँ पे थोड़ा सा पुदीना है जो हम लोगों ने लगाया था यहाँ पे, तो वही मैं तोड़ रही हूँ। इसको जितना तोड़ो उतना ज़्यादा ही होता है, उतना ही ज़्यादा फैलता है। और ये देखिए चटनी पीसने के लिए मैं पुदीना यहाँ पे तोड़ रही हूँ। तो फ्रेंड्स मैंने जो कुर्तियाँ ली थी आप लोगों को दिखाई थी, मैं उनकी फ़िटिंग कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा बड़ी थी तो मैं उनकी फ़िटिंग दे रही हूँ यहाँ पे। तो मैं घर ही में फ़िटिंग दे देती हूँ, कहीं ले जाने की ज़रूरत नहीं होती है इनको। अब मैं खाना बना के ये देखिए वो जो पुदीना मैंने तोड़ के रखा था वही है ये, उसकी मैं चटनी पीस रही हूँ। इसकी चटनी बहुत अच्छी खाने में लगती है। इसमें कई चीज़ें पड़ती हैं, प्याज, लहसुन, आम की कलियाँ और सूखा हुआ धनिया, यही सारी चीज़ें डाल के पीसी जाती हैं तो इसकी चटनी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो मैं वही चटनी पीस रही हूँ यहाँ पे। खाना हमारा बन चुका है, लेकिन अभी किसी ने खाया नहीं है, तो मैं चटनी पीस लूँगी तभी सारे खाना खाएंगे।
तो फ्रेंड्स घर का काम मेरा पूरा हो गया है और अभी ऊपर का काम काफ़ी बाकी है। तो मैं आपको अभी लेके चल रही हूँ मेरे छत पे और वहाँ मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं क्या करने जा रही हूँ। तो अभी आप चल के देख लीजिए मैं क्या करने जा रही हूँ वहाँ पे।
तो मैं आ चुकी हूँ, मैं मेरी छत पे आ चुकी हूँ और यहाँ पे कपड़े सूख रहे थे। सुबह मैंने कपड़े डाले हुए थे तो वही मैं उतारने आई हूँ यहाँ पे। तो ये देखिए कपड़े यहाँ सूख रहे हैं। धूप बहुत ज़्यादा हो रही है और बादल भी हैं, तो धूप हवा भी चल रही है, तो धूप इतनी ज़्यादा नहीं लग रही है, लेकिन धूप हो तो ज़रूर रही है ज़्यादा। तो फ्रेंड्स ये देखिए बादल हैं यहाँ पे, लेकिन अभी बारिश दो चार दिन से नहीं हुई है। तो मैं कपड़े उतार लिए हैं और यहाँ पे गेहूँ गेहूँ जो साफ़ करने के लिए मैंने यहाँ पे बोरी की जो है पल्ली थी उसको मैंने धुल के डाली थी, तो वो सूख चुकी है और मैं अब नीचे जा रही हूँ। तो मैं अपने गेहूँ जो है साफ़ करूँगी। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये सात आठ दिनों से गेहूं धुले हुए रखे थे, क्योंकि बारिश के महीने में हम लोग गेहूं ज़्यादा धुल के रख लेते हैं और बाद में इनको साफ़ करके पिसवा लेते हैं इनका आटा। तो ये सात आठ दिनों से गेहूं रखे हुए थे, तो मैं इनको साफ़ करके चक्की पे भिजवा दूंगी पिसवाने के लिए। तो फ्रेंड्स आप लोगों को वीडियो मेरा कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो आप लोगों से मिलती हूँ मैं किसी न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय।